ऑलराइट दोस्तों तो अभी मैं जा रहा हूँ मसूरी देहरादून से चलकर। आप मेरे पीछे ये देहरादून की वैली की लाइट्स देख सकते हैं। अभी टाइम हो रहा है सुबह के साढ़े बारह बजे, पहली जनवरी 2024 इस नए साल के लिए मैं हाइक कर रहा हूँ देहरादून से मसूरी तक। तो आइए टॉप पर चलकर आपको व्यू दिखाते हैं। हमारे साथ बने रहिएगा। ऑलराइट दोस्तों तो अभी टाइम हो रहा है, रात के डेढ़ बजने वाले हैं और इसके मुताबिक अभी 450 कैलोरीज बर्न हो चुकी हैं। 65 मिनट्स हो गए हमें वॉक करते हुए। ये देखिए, आपको थोड़ा सा नज़ारा दिखाएँ। ये देहरादून की वैली है, देखो कितनी खूबसूरत है, कितनी शांति है यहाँ पे। वाह, एकदम ठंडी हवा है। newyear की पार्टी मना के सब लोग घर जा रहे हैं और हम ऊपर जा रहे हैं सनराइज़ को देखने मसूरी में। वाह। ऑलराइट दोस्तों तो सनराइज़ तो हम कैप्चर कर नहीं पाए, थोड़ा सा लेट हो गए। आप देख सकते हैं सूरज ऑलरेडी उग चुका है और मैं अभी तक पहुंच नहीं पाया सनराइज़ पॉइंट पर। मैंने सोचा था कि आपको एक टाइम लैप्स दिखाएंगे या एक अच्छी व्यू सूरज की। तो अभी बस हाइक ख़त्म करिए, बहुत थक गया हूँ, बाद में बात करते हैं। तो दोस्तों माफ़ कीजिएगा, मेरे पास ये नया माइक है और इसका विंड फ़िल्टर नहीं है, तो मैं अपने मफलर का यूज़ कर रहा हूँ हवा की नॉइज़ को थोड़ा सा कम करने के लिए। अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने ये हाइक क्यों करी देहरादून से मसूरी तक, तो बेसिकली मैंने ये हाइक इसलिए करी क्योंकि ये मेरा ईयर क्लोजिंग सेरेमनी आप मान लो होती है। हर साल मैं एंड में कुछ एक ऐसी चीज़ करता हूँ जो बहुत हटके होती है, ताकि मैं मार्क कर सकूँ कि ये साल ख़त्म हो गया और अगला साल शुरू हो गया। जैसे मेरे लिए ये हाइक हर साल मायने रखेगी कि अब ये साल ख़त्म हो गया और अगला साल शुरू होने वाला है। कई दफ़ा क्या होता है कि हम एक साल की जो नेगेटिविटी होती है, जो एक साल की एनर्जी होती है, उसे दूसरे साल तक कंटिन्यू करते रहते हैं। तो एक फुल स्टॉप डालना 2023 में और 2024 के बीच बहुत ज़रूरी है और इसलिए मैंने हाइक करी थी ताकि मैं एक मार्क कर सकूँ कि ये मेरा साल ख़त्म हो गया और हर और हर साल अब मैं ये हाइक करूँगा, हर साल मैं यहाँ पर आऊँगा और मुझे याद रहेगा कि टाइम बीत रहा है, बहुत सारा काम करना है, तो ये मुझे अकाउंटेबल रखता है। तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा, अगर आप थोड़ा सा डार्क है ये क्योंकि हम अपने दिन गिन रहे हैं, पर कई लोगों के लिए ये वर्क करता है। तो अगर आप चाहें तो आप अपने लिए कुछ ढूंढ सकते हैं जो हर साल आप साल के आखिरी दिन कुछ ऐसी अलग चीज़ जो आप सिर्फ साल के आखिरी दिन करते हैं, मार्क करने के लिए कि ये साल ख़त्म हो गया है, अगला साल आ रहा है, टाइम निकलने वाला है और काम करना भी बाकी है। तो ये सिर्फ एक मेंटल टेक्निक है अपने आप को थोड़ा अकाउंटेबल रखने के लिए। कई कई दफ़ा हम ज़िंदगी के इस रिगमरोल में, इस हसल में भूल जाते हैं कि टाइम बीत रहा है और थोड़ा सा एक ब्रेक लेना और री एनालाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। हमने हाइक फाइनली ख़त्म कर दी थी, पर मैं इतना ज़्यादा थक गया था, इतना ज़्यादा थक गया था कि मेरी हालत इतनी बुरी थी, मैं बोल ही नहीं पा रहा था। मेरी अभी भी पूरे शरीर में दर्द हो रही है और अभी हम हल्द्वानी के पास एक वैली में आए हैं, यहाँ पर हमने किसी की इंटरव्यू करनी है, तो यहीं पर मुझे थोड़ा वक्त मिला आप लोगों के साथ बात करने के लिए। आ, पहली चीज़ इस पर मैं बात करना चाहूँगा वो है कि अब तक हमारे चैनल पर मैंने दस वीडियोस डाले हैं और काफ़ी फॉर्मल वीडियोस थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक इनफॉर्मल सा वीडियो हो जाए, थोड़ी सी अपनी इंट्रोडक्शन देने के लिए और आप लोगों से थोड़ी सी बात करने के लिए। मैं एक किनेसियोलॉजिस्ट हूँ, यानी मैं exercise साइंस के साथ डील करता हूँ। इससे पहले मैं कनाडा के क्लिनिक में काम करता था, जहाँ पर मैं एक्सीडेंट पेशेंट्स के साथ रिहेबिलिटेशन करता था, यानी उनको एक्सरसाइजेज देता था ताकि वो अपनी रिकवरी कर सकें। अभी तक हमारे चैनल पर सौ सब्सक्राइबर्स हैं, तो जिन जिन लोगों ने अब तक हमारा सपोर्ट करा है, मैं आप लोगों का शुक्रिया करता हूँ और मेरी आशा है कि आप लोग हमें सपोर्ट करते रहेंगे ताकि हम आप लोगों तक ये कंटेंट पहुँचाते रह सकें। आ, इस आ, 2024 के लिए मैंने काफ़ी सारे goals लिखे हैं और यहाँ पर मैंने देख सकता हूँ, मैं अभी आपको बताऊँगा। पर एक goal है कि इस podcast पर मैंने बारह गेस्ट को लाना है इस साल में, तो मतलब हर महीने एक नया गेस्ट हो, ये मेरा goal है। कम से कम मेरी आशा है कि इतना तो हो, पर हो सकेगा तो इससे ज़्यादा भी हम लेकर आएंगे।
इन guests को लाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। इस टाइम पर हम एक बहुत ही छोटा सा channel है और सिर्फ दो महीने की हिस्ट्री है। ये पिछला साल 2023 मेरे लिए भी बहुत चैलेंजिंग था। मैंने बहुत सारी नई चीज़ें, नई प्रोजेक्ट शुरू करी। मैं भी YouTube पे कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे सिर्फ दो महीने हुए हैं और मैं भी जैसे जैसे वीडियोस बना रहा हूँ, सीख रहा हूँ आप लोगों के बारे में, YouTube के बारे में। तो आ, हमारे साथ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। हमारी कोशिश है आप तक अच्छा कंटेंट पहुँचाने की और यही हम ट्राई कर रहे हैं। तो इस आने वाले साल में मैं कुछ नई चीज़ें, नई वीडियो आइडियाज़ के साथ एक्सपेरिमेंट करूँगा, कुछ चीज़ें ट्राई करूँगा। होपफुली आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपको क्या अच्छा लगता है, क्या नहीं अच्छा लगता। अगर आपके पास कोई सजेशंस हैं इस channel के लिए कि कैसे हमें आगे जाते हुए कुछ वीडियो आइडियाज़ या टॉपिक्स या कुछ ऐसी चीज़ें हमें करनी चाहिए इस channel को ग्रो करने के लिए, तो मैं ज़रूर इंटरेस्ट इंटरेस्टेड होऊँगा। अगर आप लोग बताना चाहते हैं तो ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइएगा और आ, हमारा सपोर्ट करते रहिएगा। गोल यही है कि आप तक हाई क्वालिटी इन्फॉर्मेशन पहुंचाएँ, चाहे ऐसे पहुंचाएँ चाहे वैसे पहुंचाएँ, वो अभी हम थोड़ा सा डिसाइड कर रहे हैं। इस आने वाले साल में मेरा गोल रहेगा कि इस channel पर तीन वीडियोस हर महीने मैं पब्लिश करूँ। ये कम से कम है और जैसे मैंने कहा कि मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इससे भी ज़्यादा कंटेंट इस channel पर पब्लिश करूँ, पर अच्छा हाई क्वालिटी का कंटेंट। अभी मेरे साइड बाय साइड और प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं तो टाइम पे मैं थोड़ा सा टाइट हूँ, पर आप ज़रूर हमारे साथ बने रहिएगा, हमारा सपोर्ट करते रहिएगा और हम आपको अच्छा कंटेंट पहुँचाते रहेंगे। और क्योंकि हम थोड़ा goals के ऊपर बात कर रहे हैं तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक टिप दिया जाए। ये वीडियो कंप्लीट नहीं होगा अगर मैंने आपको कोई health एंड वेलनेस टिप ना दिया हो। तो आज का जो टिप होगा वो goalsetting के रिगार्डिंग होगा। goalsetting यानी जो goals हम सेट करते हैं ताकि जो हमारा लक्ष्य है हम उसे पूरा कर पाएँ। तो एक smart goals होता है, एक एक्रोनिम है S M A R T. इसका मतलब स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रिलायबल और टाइम्ड। बेसिकली कई दफ़ा क्या होता है कि जब लोग goal सेट करते हैं तो वो बहुत ही वेग होते हैं और फिर उन्हें अचीव करने का पॉसिबिलिटी भी बहुत ही कम होती है। रिसर्च ने दिखाया है कि जितना हम अपने goals को डिफ़ाइन कर सकें और जितना हम उन्हें अच्छी तरह से लिख सकें कि एग्जैक्टली हमें ये करना है, उतना ज़्यादा चांस है कि हम इन्हें पूरा करने में सक्सेसफुल रहेंगे। तो मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अगर मैंने 2024 का goal सेट करा कि मैंने इस साल जिम जाना शुरू करना है, तो ये एक बहुत ही वेग गोल होगा, यानी अच्छी तरह डिफाइंड नहीं है। इसकी जगह अगर मैं ये स्मार्ट मेथड का यूज़ करूँगा तो जो मेरा नया गोल होगा वो कुछ इस तरह साउंड करेगा। आ, इस साल मैं पाँच बारी जिम जाऊँगा, मंडे से फ्राइडे, तीस मिनट के लिए, शाम को काम करने के बाद, और साल के पहले दिन यानी पहली जनवरी पर मेरा ये वेट है और साल के आखिरी दिन यानी इकतीस दिसंबर 2024 पर मेरा ये वेट होना चाहिए। अगर आप ऐसा goal सेट करोगे तो ये बहुत ही स्पेसिफिक है और ज़्यादा चांस है कि आप इसे पूरा कर पाओगे।
एक और टिप है अपने गोल को एक फ्रेंड या फैमिली मेंबर के साथ शेयर करना। रिसर्च ने ये भी दिखाया है कि जब हम अपने goals को किसी और के साथ शेयर करते हैं और उन्हें उन्हें बताते हैं कि जैसे अभी कैमरामैन सुनील मेरे साथ खड़े हैं तो अगर मैं इनको बोलूँगा कि मैंने इस साल तीन वीडियोस डालने हैं इस चैनल पर हर महीने तो अगर मैं ये गोल इसके साथ शेयर करूँगा तो ज़्यादा चांस है कि मैं इसे अचीव करने में सक्सेसफुल रहूँगा। यदि अगर मैंने सिर्फ अपने गोल को अपनी डायरी में लिख दिया और सिर्फ खुद तक ही रखा तो थोड़ा कम चांस है कि मैं इसे अचीव कर पाऊँगा। बस यहीं पर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you so much जिन्होंने भी अब तक हमारा सपोर्ट करा और सपोर्ट हमें करते रहेगा। हम अच्छा कंटेंट आप तक पहुंचाते रहेंगे। हैप्पी newyear. अगर आप मुझे कमेंट करके बताना चाहते हैं अपनी newyearresolution तो आप ज़रूर नीचे कमेंट्स में डाल सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगेगा सुनकर। अगर आपके पास कोई इंटरेस्टिंग newyearresolution है, कोई smart goals आपने सेट करे हैं 2024 के लिए, तो उन्हें आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगले वीडियो तक चलते फिरते रहो। हैप्पी newyear एंड 2024 हमारा साल होगा।